हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन होता है पेशेंट का कि आ, हमने Mifegest kit ली, हमारी प्रेगनेंसी रिमूव हो गई, ब्लीडिंग भी हमारी स्टॉप हो गई, तो नेक्स्ट पीरियड हमारा कब आएगा? देखिए, नेक्स्ट पीरियड आपका उसी डेट पे आ सकता है जैसे कि आपके पिछली बार आते थे, या हो सकता है कि एक से डेढ़ महीने में आए या दो महीने में आए। कई बार ये हार्मोन इम्बैलेंस के कारण लेट हो जाते हैं पीरियड्स, तो इसीलिए डॉक्टर आपको प्रेगनेंसी जब आपकी रिमूव हो जाती है प्रेगनेंसी तो उसके बाद में चेकअप के लिए बुलाते हैं, उसमें प्रेगनेंसी टेस्ट और सोनोग्राफी करके देखते हैं टैबलेट देने के बाद में कि आपकी प्रेगनेंसी क्लियर हुई या नहीं हुई। अगर क्लियर नहीं होती है तो फिर वो आपको सजेशन देते हैं कि हमें सर्जिकल करके इसको रिमूव करवाना पड़ेगा या फिर आपको टैबलेट दे करके काम हो जाएगा। और अगर आपकी क्लियर हो गई है प्रेगनेंसी तो उसके बाद में वो हार्मोन ट्रीटमेंट देते हैं ताकि नेक्स्ट मंथ में जब आपकी टैबलेट बंद हो ट्वेंटी वन डेज की, उसके बाद ही जस्ट पीरियड आ जाए, तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। और कई पेशेंट ऐसा करते हैं कि हमने डॉक्टर से ले ली मेडिसिन, हमारी प्रेगनेंसी क्लियर हो गई और उसके बाद में वो दिखाने नहीं जाते, तो उन लोगों के साथ में ये बेसिकली प्रॉब्लम होती है कि डेढ़ से दो महीने या तीन महीने में पीरियड्स नहीं आते और कई पेशेंट के काफ़ी लंबे भी हो जाते हैं, दो चार महीने तक नहीं आते। तो आपको ऐसा नहीं करना है। अगर आपने भी टैबलेट लेकर के प्रेगनेंसी रिमूव की है तो आपको जब डॉक्टर ने फॉलोअप चेकअप के लिए बुलाया है तो आपको जाना चाहिए ताकि वो आ, उसके आगे की मेडिसिन आपको दे और पीरियड आने में कोई प्रॉब्लम ना हो।